नमस्कार प्यारे साथियों, मैं आपका साथी मनदीप कुमार एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है MD2 Reader PUBLICATION। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बात करेंगे HSSC के जो हमारे चेयरमैन हैं भारत भूषण भारती जी, उनके द्वारा आपकी HSSC की विभिन्न भर्तियों को लेकर, वेटिंग लिस्ट को लेकर क्या कहा गया है। जिस प्रकार से आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ITIINSTRUCTOR के बारे में भी उन्होंने बोला है, क्लर्क को लेकर भी बोला है, बिजली विभाग की विभिन्न भर्तियां जैसे LDC, UDC, IT cadre की हैं, उनको लेकर भी उन्होंने कुछ न कुछ बोला है। और साथ ही साथ GROUPDWAITING वाले जो सेकंड लिस्ट वाले युवा मुहिम चला रहे उसको लेकर भी उन्होंने थोड़ा सा एक इशारा किया। तो इस वीडियो में उसके बारे में भी बात करेंगे। अगर तो आप इनमें से किसी भी भर्ती से जुड़े हुए हैं फ्रेंड्स, तो आप वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। और हाँ भाई, जो भाई पहली बार चैनल पर आए, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करके आगे दोस्तों के साथ भी शेयर किया करें। तो देख लेते हैं चेयरमैन साहब ने क्या बोला। देखिए, कल उन्होंने अपने एक इंटरव्यू में बोला है कि भाई हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने लॉन्च किया समाधान पोर्टल, ठीक है। अब उम्मीदवार कर सकेंगे आयोग को सीधे शिकायत, ट्रैक भी कर सकेंगे। तो हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने अलग-अलग पदों पर भर्ती प्रक्रिया में शामिल उम्मीदवारों की शंकाओं और उनके प्रश्नों का उत्तर देने के लिए समाधान पोर्टल लॉन्च किया है। आयोग के अध्यक्ष भारत भूषण भारती ने दैनिक सवेरा को बताया कि इस पोर्टल को लॉन्च करने का मुख्य मकसद उम्मीदवारों को उनकी समस्याओं का समाधान करने, उनकी बात आयोग तक सीधे पहुंचाने और भर्ती से संबंधित किसी भी प्रकार की अन्य समस्या का समाधान करवाना। उन्होंने बताया कि इस पोर्टल पर उम्मीदवार को जिन समस्याओं का समाधान हो सकेगा उनमें भर्ती से संबंधित विज्ञापन, अदालती मामले, उनकी पालना, परिणाम, अंतिम परिणाम, दस्तावेजों की जांच और लिखित परीक्षा शामिल है। उन्होंने बताया कि उम्मीदवार पोर्टल पर अपनी समस्या बताते समय अपना नाम, पिता का नाम, ईमेल आईडी, विज्ञापन संख्या, कैटेगरी नंबर, रोल नंबर दर्ज करेंगे। उन्होंने बताया उम्मीदवार को लॉगिन आईडी, रजिस्टर्ड नंबर, पता एवं शहर राज्य का नाम लिखना होगा। उम्मीदवार एक बॉक्स में अंग्रेजी भाषा में अपनी समस्या लिख सकेंगे। इसके अलावा उम्मीदवारों को इस पोर्टल पर फाइल अटैचमेंट्स का ऑप्शन भी दिया गया ताकि उम्मीदवार अपना कोई डॉक्यूमेंट अटैच करना चाहे तो कर सकता है। इसके अलावा उन्होंने कहा clerk, GROUPDWAITING, ITI पदों के उम्मीदवारों ने अंतिम परिणाम घोषित करने की मांग रखी है। आयोग ने क्लर्क पदों के लिए भर्ती प्रक्रिया शुरू कर दी है। जिन उम्मीदवारों ने लिखित परीक्षा दे रखी है और दस्तावेज जांच हो गई है, उन्होंने अंतिम परिणाम घोषित करने के लिए ट्विटर और अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर मुहिम चला रखी है। इसके अलावा GROUPDWAITING के उम्मीदवारों की भी मांग है कि जिन विभागों में ग्रुप डी की वेटिंग के पदों को विभाग आवंटित होने के बाद ग्रुप डी के पद रिक्त हुए हैं, उन पर भी GROUPDWAITING उम्मीदवारों को विभाग आवंटित किए जाएं। बिजली निगमों के एलडीसी पदों के उम्मीदवारों ने आग्रह किया कि उनकी भर्ती प्रक्रिया को तेज किया जाए। आईटीआई के अलग-अलग पदों के उम्मीदवारों और अन्य विभागों के पदों के उम्मीदवारों ने भी भर्ती परिणाम जल्दी घोषित करने के लिए मुहिम छेड़ी है। इधर आयोग के अध्यक्ष भारत भूषण भारती ने दैनिक सवेरा को बताया कि GROUPDWAITING के बकाया पदों पर विभाग आवंटन के बारे में पूछा तो उन्होंने जवाब दिया कि प्रदेश सरकार ने जितने पद आयोग के पास भेजे थे उनकी सूची जारी कर दी गई। यह फैसला अब प्रदेश सरकार को करना है कि वेटिंग के अन्य पदों पर सूची जारी करवानी है या नहीं। अगर सरकार की तरफ से सूची आएगी तो आयोग जरूर इसमें सिफारिश करेगा। सोशल मीडिया या अन्य तरीके से कह रहे थे अपनी बात उम्मीदवार। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष भारत भूषण भारती ने बताया कि काफ़ी दिनों से उम्मीदवार अलग अलग तरीके से अपनी बात अलग अलग प्लेटफॉर्म पर रख रहे थे, इसलिए यह सोचा गया कि उन्हें सीधे आयोग को अपनी बात रखने का अवसर दिया जाए। इसके लिए पोर्टल लॉन्च किया गया है। उन्होंने बताया कि पोर्टल पर जो समस्याएं दर्ज होंगी उन्हें आयोग परखेगा और जो समस्याएं बताई जाएगी उसका समाधान होगा। उन्होंने बताया कि उम्मीदवार इस पोर्टल पर बताई गई समस्या का अपडेट भी ले सकेंगे। इसके लिए पोर्टल पर ग्रीवियंस ट्रैकिंग बटन का ऑप्शन भी दिया हुआ है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। I hope अभी थोड़ा सा आपको रिलैक्सेशन भी मिली होगी कि आप जो मुहिम चला रहे हो वो सरकार तक या कर्मचारी चयन आयोग तक जरूर पहुंचती है। तो आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। धन्यवाद।